एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज बनाने जा रहे हैं बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन का door mat. वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। और हाँ, जब बनाने से पहले एक चीज़ और जान लीजिए, आप जो है इंच एक इंच की पट्टी कट करें और ये जो साड़ी से होती है, ये शिफॉन की साड़ी होती है तो डेढ़ इंच की पट्टियाँ कट करें और अगर जॉर्जेट की होती है तो आप एक इंच की पट्टियाँ कट करें। जिस प्रकार से आपका कपड़ा सॉफ्ट हो या फिर थोड़ा सा हार्ड हो, उसी तरीके से आप पट्टियों को कट करेंगे। और एक चीज़ और ध्यान रखें, जब भी डिज़ाइन बनाएं तो इसमें आप जब फंदे डालते हैं तो फंदों को ज़्यादा ना ढीला बुने, ना ही ज़्यादा टाइट बुने। वो फंदों को आसानी से बुनने में आसानी होती है, तो क्या करें कि फंदों को नॉर्मल टाइट ही डालें। तो देखिए यहाँ से हम जब फंदे बनाएंगे और कलर कॉम्बिनेशन का मेन ध्यान रखें। कलर कॉम्बिनेशन अगर आपके डिज़ाइन का अच्छा होगा तो क्या होगा कि आपका door mat चाहे जितना भी सिंपल हो, आपकी डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत और उभर के आएगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे देखिए फर्स्ट रो में ही हम इस तरीके से, क्योंकि जो हम डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं उसमें जो फंदे हम डालेंगे, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखें, जो फंदे हम डालेंगे उसको भी एक रो में काउंट करेंगे। और यहाँ से इस तरीके से देखिए, यहाँ से एक, दो, और मेरे डिज़ाइंस बिल्कुल अलग और बहुत ख़ास होते हैं। मैं टिप्स और ट्रिक्स देती रहती हूँ, तो इस तरीके से आप हमें फॉलो कर सकते हैं। देखिए अब यहाँ से सभी फंदों को बुनेंगे इस तरीके से। तो ये जो धागा होता है जिसे हम डालते हैं, तो ये जो धागा बच जाता है हम इसे आगे की साइड फोल्ड करते हुए इस तरीके से बना लेंगे। आप चाहे तो इसे पड़ा रहने दें, सिलाई करते समय इस धागे का आप यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसी में बुन रहे हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने बुन लिया यहाँ से। देखिए इस प्रकार से राउंड शेप में उसे घुमाते हुए हम आगे की साइड इस तरीके से बुन लेंगे। अब देखिए यहाँ से एक फंदा छोड़ते हुए यहीं से हम पलट लेंगे। अब यहाँ से हम कंप्लीट रो बनाएंगे, उसके बाद दिखाएंगे इस रो को कंप्लीट करते हैं। अब देखिए यहाँ से एक फंदा छोड़ते हुए यहीं से हम पलट लेंगे। पलटने के बाद देखिए यहाँ से इस फंदे को हमें नहीं बुनना है, नेक्स्ट फंदे से यहाँ से हमें ब्लैक कलर को ऐड करना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, और यहाँ पे एक और रेड छोड़ेंगे और यहीं से हम पलट लेंगे।
इस तरीके से दो, तीन, चार। अब देखिए इन सभी फंदों को हम इस तरीके से, अब यहाँ से इस साइड पे भी एक रेड फंदा छोड़ते हुए यहीं से हम पलट लेंगे। अब यहाँ से हम नेक्स्ट कलर, इस धागे को हमें नहीं बुनना है, उतार लेना। देखिए यहाँ से, और नेक्स्ट कलर से हमें रेड कलर को ऐड करना है। यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और यहीं से हम पलट लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये अब यहीं से पलट लेंगे और इस रेड कलर को उतार के नेक्स्ट फंदे से हम ब्लैक कलर को ऐड करेंगे। देखिए एक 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 करके हम दोनों साइड पे एक एक कलर छोड़ रहे हैं। यहीं से पलट लेंगे। अब इस धागे को हमें नहीं बुनना, नेक्स्ट धागे से रेड कलर को ऐड करेंगे। एक, दो, तीन, तीन फंदे बुनते हुए यहीं से हम पलट लेंगे। फिर से हम रेड को बुनेंगे इस तरीके से। आप देखिए यहाँ पे यहीं से पलट लेंगे। आप देखिए जो हमने ये फंदे छोड़े हैं, देखिए यहाँ से एक एक करके हमने दोनों साइड से दोनों कलर की एक एक फंदा हमने दोनों साइड से छोड़ दिया है। अब यहाँ पे देखिए लास्ट का जो हमने ब्लैक बुना है, ब्लैक बुनने के बाद देखिए इसे उतारेंगे, नेक्स्ट फंदे से हम रेड को ऐड करेंगे। देखिए यहाँ से इस तरीके से, मतलब ये दो फंदे हम छोड़ देंगे और रेड कलर को इस साइड से ऐड करेंगे। यहाँ से एक और पलट देंगे। देखिए इस तरीके से ध्यान से देखिएगा।
अब देखिए इस साइड पे हम इस फंदे को नहीं बुनना है, ऐसे ही उतार लेना है। इसके बाद यहाँ से नेक्स्ट फंदा हम ब्लैक को ब्लैक से बुन देंगे, यहाँ से ब्लैक को ब्लैक से बुनेंगे और यहीं से पलट देंगे। अब रेड को हम रेड से ऐड करेंगे। अब देखिए यहाँ से पलट देंगे। पलटने के बाद अब इस साइड से हम इस तरीके से देखिए यहाँ से रेड को ऐड करेंगे। अब देखिए यहाँ से हमने रेड कलर को बुन लिया। अब यहाँ से हम एक, देखिए अब यहाँ से हम इन रेड कलर को, सभी कलर को इस तरीके से बुनेंगे ब्लैक से, और यहाँ से एक हम ब्लैक बुनेंगे और पलट देंगे इस तरीके से। देखिए ध्यान से देखिएगा। अब इस धागे को उतारेंगे नेक्स्ट फंदे से, मतलब इसको जो हमने वन साइड से बुना है सेकंड साइड से हमें नहीं बुनना है। यहाँ से हम ऐसे उतार लेंगे और अगले फंदों को, नेक्स्ट फंदों को हम बुनेंगे यहाँ से। अब देखिए यहाँ से हम जब इन फंदों को बुन लेंगे इस तरीके से, तो अब यहाँ से हम पलट देंगे इस तरीके से। देखिए यहाँ से पलट देंगे और इस तरीके से देखिए पलटने के बाद इस ब्लैक कलर को देखिए अब यहाँ से हम रेड कलर को इस तरीके से लेंगे और यहाँ से हम रेड को एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और यहाँ पे ये देखिए इस प्रकार से हम रेड को बुनेंगे और यहीं से हम पलट लेंगे। अब वन साइड से हमने बुना है, वन साइड से हम इसे उतार लेंगे, हमें बुनना नहीं है। यहाँ से ध्यान से रखें, यहाँ से हमें नहीं बुनना है। अब देखिए इन सभी फंदों को हम बुनेंगे एक साथ में इस तरीके से। थोड़ा सा आपको यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है, इस तरीके से अब यहीं से हम पलट लेंगे। यहाँ से हम ऐड करेंगे ब्लैक कलर का धागा, देखिए इस तरीके से। यहाँ से ब्लैक को बुनेंगे और पलट लेंगे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इस ब्लैक को हमें नहीं बुनना है, ठीक है। यहाँ से हम इसे नहीं बुनेंगे, वन साइड ही इस डिज़ाइन में हम वन साइड बुनेंगे, वन साइड फंदे को हम उतार लेंगे। देखिए यहाँ से इस तरीके से।
अब यहीं से हम पलट लेंगे। पलटने के बाद नेक्स्ट कलर हम रेड को ऐड करेंगे। अब इस रेड को ऐसे ही देखिए इस प्रकार से वन साइड से बुनेंगे और पलट लेंगे। अब यहाँ से हम बुनेंगे नहीं, यहाँ से हम उतार लेंगे। इसी तरीके से हम ब्लैक को भी बुन लेते हैं, फिर दिखाते हैं आगे की डिज़ाइन। अब यहाँ से देखिए हमने ये हाफ कलर रेड से बुना और हाफ डिज़ाइन हाफ फंदे इस साइड पे छोड़ दिए। अब यहाँ से हम देखिए एक, दो, तीन, चार, आप इसे मैक्सिमम पैंतीस फंदे का बनाएंगे, काफ़ी बड़ा डिज़ाइन बनके रेडी होगा। तो देखिए अब यहाँ से पलट लेंगे, सीधी साइड से लेंगे इस तरीके से। यहाँ से हम कलर ऐड करेंगे, ब्लैक कलर, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक यहाँ पे फिर से छोड़ेंगे और यहीं से हम पलट लेंगे। देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच और पलट देंगे, सीधी साइड से लेंगे। आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हम कलर ऐड करेंगे रेड। इस तरीके से रेड कलर को ऐड करना है। एक, दो, तीन, चार,
चिल्ला गए।
पाँच, पलट देंगे। इसी तरीके से एक एक फंदा करके हम ऊपर की साइड तक लास्ट तक बुनेंगे, उसके बाद दिखाएंगे। अब देखिए इस प्रकार से हमने यहाँ तक कि एक एक फंदे छोड़ दिए। अब नीचे की साइड इस तरीके से देखिए यहाँ से रेड कलर को ऐड करेंगे। सभी फंदों को हम रेड से बुनेंगे और यहाँ पे एक रेड को बुन के यहीं से हम पलट लेंगे इस प्रकार से। ये देखिए इस प्रकार से बुनेंगे, यहीं से सीधी साइड लेंगे, पलट देंगे।
फिर से हम ब्लैक कलर को ऐड करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये ब्लैक बुनेंगे और यहीं से हम पलट लेंगे इस प्रकार से। आप देखिए इस प्रकार से हमने जो जहाँ पे कलर था हमने वहीं पे इस तरीके से रेड कलर को ऐड कर लिया। अब यहाँ से हम ब्लैक कलर को ऐड करेंगे। इस देखिए यहाँ से इस प्रकार से एक, दो, तीन, कंप्लीट फंदे बुनेंगे। जो ये वाले रेड वाले और ब्लैक वाले सभी फंदों को बुनेंगे। इसी प्रकार से हमारी ये डिज़ाइन बनके रेडी हो जाएगी।